दोस्तों, आप सबके स्वागत करता हूं मैं अपने youtube channel में। तो आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने से बिना कोई लॉगिन आईडी, बिना कोई password के आधार, केवल आधार नंबर से अपना आयुष्मान कार्ड कैसे प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों हाँ, आपने सही सुना है, आप केवल और केवल आधार कार्ड से अपना आ, आ, आयुष्मान कार्ड कैसे प्रिंट कर सकते हैं। ना आपको सीएससी की ज़रूरत पड़ेगी, ना किसी आईडी की, आप अपने से ही ये आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। आपके सामने मैं लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, P M J A Y, P M J A Y लिखकर आपको सर्च करना है दोस्तों। तो आपके सामने आयुष्मान भारत की एक वेबसाइट ओपन होगी, मैं आपको दिखाने वाला हूं। देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है आयुष्मान भारत की, P M J Y national health का ये जो वेबसाइट है, इसको आपको क्या करना है, ओपन करना है। तो दोस्तों इसको पहले आप ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल सा मेनू, ये मेनू आपको दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इतने सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। इतने सारे ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा beneficial identification system B I S, ये ये है आपके, ये वाली आपको ऑप्शन ओपन करना है, beneficial identification system B I S, इसको ओपन कर लीजिए दोस्तों। तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। ये पेज रिस्पॉन्स है, मैं वेट कर देता हूँ, थोड़ा सा कंप्यूटर स्लो चल रहा है मेरा। तो दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने ये पेज ओपन हुआ है बेनिफिशियल आइडेंटिटी सिस्टम का। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा डाउनलोड आयुष्मान कार्ड। दोस्तों तो देख रहे हैं आप, यहाँ है ऑप्शन डाउनलोड आयुष्मान कार्ड, तो आपको इस पर क्लिक करना है दोस्तों। तो आपके सामने एक और न्यू पेज डाउनलोड ओपन हो जाएगा।
तो देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने यहाँ एक सिलेक्शन ऑप्शन आ रहा होगा आधार कार्ड का। देख सकते हैं दोस्तों ये आधार कार्ड का आप इस केवल और केवल आधार कार्ड से अपना आयुष्मान कार्ड यहाँ से पेंट कर सकते हैं दोस्तों। तो इस पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ये सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ आपको स्कीम यानी किस स्कीम के द्वारा आपने आयुष्मान कार्ड बनवाया था, तो मेरा P M G A Y या जो भी आपके सामने कार्ड हो वो यहाँ से चुन लीजिए। तो मैं P M G A Y या आयुष्मान कार्ड यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है स्टेट, यानी किस स्टेट से आप हैं। तो यहाँ से मैं मध्य प्रदेश यहाँ से चुन लेता हूँ दोस्तों। अब इसके बाद आपको यहाँ से आधार कार्ड या वर्चुअल आईडी इंटर करना है। तो यहाँ आप, आप अपना आधार कार्ड इंटर कर दीजिए। अब इसके बाद आपको एक और the beneficiary has no object to private Aadhaar number for fetching e K Y C, ये सारा आपको पढ़ने के लिए आ जाता है। यहाँ शर्तें लागू हैं जो, उस पर आपको क्लिक कर, क्लिक कर देना है और यहाँ से जनरेट, जनरेट ओ टी पी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी ओ टी पी जनरेट हो जाएगी दोस्तों। और ये देख सकते हैं ये ओ टी पी जनरेट हो गई है, आपके मोबाइल नंबर पे जाएगी और यहाँ बता देगा कि आपके लास्ट के चार अंक जिस मोबाइल पे नंबर पे आपकी ओ टी पी जाने वाली है उसके चार अंक आपको यहाँ दे देगा। तो यहाँ से आपको ओ टी पी इंटर करना है दोस्तों। ओ टी पी इंटर करने के बाद आपको यहाँ से वेरीफाइड कर देना है। जैसे ही वेरीफाइड करेंगे तो आपके सामने ये सारी डिटेल यहाँ से नीचे ओपन हो जाएगी। देख सकते हैं ये, ये नेम यस इन आईडी, जिनका आधार आयुष्मान कार्ड है उनका नाम आ जाएगा। यहाँ आधार एप्लीके डेट ऑफ एप्लीकेशन से यहाँ आधार लिख के आ जाएगा। डाटा सोर्स से यहाँ डेट आ जाएगी। एक्शन में यहाँ समग्र आ जाएगा कि यानी कि किस के द्वारा आपका आयुष्मान कार्ड बना है। यहाँ एक और ऑप्शन आ जाएगा आपके पास डाउनलोड कार्ड का। देख सकते हैं दोस्तों बिना कुछ लॉगिन आईडी बिना कुछ सीएससी आईडी के आपके पास यहाँ आ गया है डाउनलोड कार्ड का ऑप्शन। ना कोई आपको चार्ज लगेगा इसका। दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पीडीएफ आपकी डाउनलोड होने लगेगी सीधा, बहुत ही सरल है दोस्तों। मैं आपको ओपन करके बता देता हूँ कि मेरा किस तरह से आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हुआ है।
तो देख सकते हैं पीडीएफ लोड हो रही है, ओपन हो रही है दोस्तों। थोड़ा सा वेट करिएगा, मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि मेरा आयुष्मान कार्ड बहुत ही अच्छा और अच्छी क्वालिटी का यहाँ से डाउनलोड हुआ है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये मेरा आ-, आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो गया है दोस्तों। देख सकते हैं आप यहाँ से, यहाँ मेरे ग्राम का नाम आ गया है, यहाँ क्यूआर कार्ड, यहाँ डेट ऑफ बर्थ, ये सारा आपका डाउनलोड हो गया है। यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके आप इसे प्रिंट दे सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों चलते हैं, बस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में।